जय हिंद साथियों, Vanshika all jobs Hindi channel में स्वागत है। जी हाँ साथियों, एक और वैकेंसी आ चुकी है आर्मी का, जो कि Bihar Regimental Center दानापुर में निकली हुई है। जो कैंडिडेट आर्मी का तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत खुशी की बात है, जो कि आर्मी में Group C की पोस्ट पे वैकेंसी निकली हुई है। टोटल वैकेंसी बारह पोस्ट है। ट्रेड पोस्ट, पहला पोस्ट है Cook, Washerman, बार्बर, सफाई वाला, कारपेंटर। Group C की वैकेंसी निकली हुई है। कितना रिक्तियाँ हैं, कितना जगह है, ये भी बता रहे हैं। Cook में टोटल चार पोस्ट है, Washerman में टोटल एक पोस्ट है, बार्बर में तीन पोस्ट है, सफाई वाला में तीन पोस्ट है, कारपेंटर में एक पोस्ट है। अब ये बता दें कितने कौन से कैटेगरी में कितने पोस्ट है। पहला Cook, Cook में टोटल चार पोस्ट है। जनरल के लिए दो, एससी के लिए एक, एसटी के लिए एक भी सीट नहीं है, ओबीसी के लिए एक सीट। Washerman, Washerman में टोटल एक वैकेंसी है, जनरल का एक भी नहीं, एससी का एक भी नहीं, एसटी का एक भी नहीं, ओबीसी का एक है। बार्बर, बार्बर का टोटल पोस्ट तीन है। <coughs> बार्बर का टोटल पोस्ट तीन है, जनरल का एक, एससी का एक, एसटी का एक भी सीट नहीं है, ओबीसी का एक सीट है। कारपेंटर, कारपेंटर में एक सीट है, सिर्फ जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन बता दें, योग्यता क्या मांगा गया है। Cook में दसवीं पास प्लस कुकिंग नॉलेज होना ज़रूरी है। Washerman में दसवीं पास प्लस क्लॉथिंग, कपड़ा साफ करना का अनुभव होना ज़रूरी है। बार्बर में, बार्बर में दसवीं पास मांगा गया है, साथ में बाल काटने का अनुभव होना ज़रूरी है। सफाई वाला में दसवीं पास मांगा गया है, इसमें भी सफाई करने का अनुभव होना ज़रूरी है। कारपेंटर में दसवीं पास, साथ में आईटीआई कैंडिडेट पास भी आवेदन कर सकते हैं। एज की बात करें, इसमें कितने वर्ष कैंडिडेट आवेदन, कितने वर्ष के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। बिटवीन 18 से 25 वर्ष के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। एज रिलेशन में भी छूट मिला गया है। ओबीसी को तीन वर्ष, एससी को पाँच वर्ष, एसटी को पाँच वर्ष। ओबीसी कैंडिडेट 18 से 28 वर्ष तक आवेदन कर सकता है। एससी के कैंडिडेट 18 से 30 वर्ष आवेदन कर सकता है। एसटी कैंडिडेट 18 से 30 वर्ष तक आवेदन कर सकता है। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बता दें साथियों आप लोग को, पहले तो रिटन टेस्ट होगा यानी एग्जाम होगा, फिर उसके बाद ट्रेड टेस्ट होगा। जिस पोस्ट जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसका ट्रेड टेस्ट होगा। लिफाफे लिफाफे में पच्चीस रुपये का टिकट चिपकाएं। डॉक्यूमेंट प्रमाणित होना चाहिए। डॉक्यूमेंट में क्या क्या लगेगा ये भी बता दें। Education certificate, medical certificate, caste certificate. कितने मार्क का होगा? टोटल डेढ़ सौ नंबर का होगा। क्वेश्चन डेढ़ सौ होगा, डेढ़ सौ नंबर का होगा। दो घंटे समय दिया जाएगा। फॉर्म कैसे भरना है ये भी बता दें। पहला कॉलम में फुल नेम, यानी जो भी मैट्रिकुलेशन दसवीं पास में आपका नाम है उसको कैपिटल लेटर में लिखना है। दूसरा कॉलम में फादर नेम यानी पिताजी का नाम लिखना है। तीसरा कॉलम में डेट ऑफ बर्थ, आपका जो भी सर्टिफिकेट में डेट ऑफ बर्थ है वो तीसरा कॉलम में लिखना है। एज पर स्कूल सर्टिफिकेट यानी जो आपका मैट्रिक में है, दसवीं में है, वही डेट ऑफ बर्थ यानी जन्म तिथि लिखना है। चौथा कॉलम में यर्स मंथ डे यानी जन्म तिथि कितने वर्ष का आप हो गए हैं, कितने मंथ है, कितना डे हो गया है, ये दर्शाना है। पांचवा कॉलम में right category to which you belong यानी आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, यानी किस कैटेगरी से हैं। ओबीसी हैं तो ओबीसी लिख दें, एससी हैं तो एससी लिख दें, एसटी हैं तो एसटी लिख दें। छठवां कॉलम में नेशनलिटी, यानी इंडियन। सातवां कॉलम में रिलीजियन, यानी किसमें आते हैं, हिंदू में आते हैं कि सिख में आते हैं कि ईसाई में आते हैं, जो भी आते हैं सातवां कॉलम में लिखना है। आठवां कॉलम में address and pin code in full combination with nearest railway station. आठवां कॉलम में आपका जो भी नज़दीकी रेलवे स्टेशन है वो लिखना है, साथ में वहाँ का पिन कोड भी दर्शा देना है। नौवां कॉलम में प्रेजेंट एड्रेस, प्रेजेंट एड्रेस वो होता है जैसे अपना घर छोड़ के कहीं भी रहते हैं, अगर वहाँ पे कॉल लेटर मंगवाना चाहते हैं तो वहाँ का एड्रेस लिख दीजिए। दसवां कॉलम में परमानेंट एड्रेस यानी अस्थायी पता, आपका घर का पता होना चाहिए। ग्यारहवां कॉलम में नेम द एग्ज़ाम पास, यानी दसवीं पास हो या बारहवीं पास हो या कोई टेक्निकल डिग्री हो वो अपना लिख दो। ईयर ऑफ पासिंग, कौन सा वर्ष में आप पास किए हैं वो लिखना है। परसेंटेज मार्क, कितना परसेंटेज आया है वो लिखना है। डिवीजन, फर्स्ट आए हो कि सेकेंड आए हो कि थर्ड आए हो वो लिख देना है। रिमार्क, टोटल कितने नंबर का था ये लिखना है। बारहवां कॉलम में एक्सपीरियंस इफ एनी, यानी जो भी टेट टेट से आप अप्लाई किए हैं, चाहे Cook में या सफाई में या कारपेंटर में या वाशर में, जो भी है बारहवां कॉलम में एक्सपीरियंस यानी अनुभव अनुभव लगा दें। अगर अनुभव हो तो अनुभव बहुत ज़रूरी है, लगा दें, यानी एक वर्ष का या दो वर्ष का अनुभव प्रमाण पत्र होना ज़रूरी है। तेरहवां कॉलम में गवर्नमेंट सर्विस, यानी जो गवर्नमेंट में जॉब कर चुके हैं उनके लिए है, नहीं तो सिविल वाले अगर होंगे तो उस कॉलम को छोड़ देंगे। चौदहवां कॉलम में भी छोड़ देंगे क्योंकि गवर्नमेंट सर्विस वाले ही अपना नेम लिखेंगे, मोबाइल नंबर, ईमेल, रजिस्ट्रेशन, अपना जो भी है लिखेंगे। फॉर्म भरते समय एक फ़ोटो सेल्फ असिस्टेड होना ज़रूरी है, स्वयं अपने का सेल्फ असिस्टेड हो वह चिपकाएं। धन्यवाद साथियों। Vanshika all jobs Hindi channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, ताकि आने वाला जो भी वैकेंसी हो आप लोग को मिले।